जय हिंद दोस्तों, आपके अपने चैनल एग्जाम WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम gk सीरीज को आगे बढ़ाते हुए इसका part-8 देखेंगे। इसमें ऐसे प्रश्नों को शामिल किया गया है जो सभी परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, भारत के पहले वायसराय कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा कैनिंग। कैनिंग जो है भारत के पहले वायसराय थे। इससे संबंधित कुछ और पॉइंट्स देख लेते हैं जो अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। जैसे बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लाइव। क्लाइव जो है बंगाल का पहला गवर्नर था। और बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो उसका आंसर हो जाएगा वारेन हेस्टिंग। और भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। ध्यान रखिए ये बंगाल का पहला गवर्नर जनरल है और ये भारत का पहला गवर्नर जनरल है। ठीक है, और देख लेते हैं इसमें स्वतंत्र भारत के पहले और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? अगर ये पूछा जाए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षुद्र ग्रह किनकी कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा 28 अगस्त 2014 की इसकी शुरुआत हुई। कब हुई थी? 28 अगस्त 2014 की को इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पाणिनि के द्वारा। किसके द्वारा? पाणिनि के द्वारा अष्टाध्यायी लिखी गई है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कालीबंगा में। कालीबंगा में हल से जोते हुए खेत मिलते हैं। दोस्तों अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी कीजिए। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, कुल कितने वेदांग हैं, अर्थात वेदांगों की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 6। कितने हैं? 6 जो है वेदांग है। कौन कौन से? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। कौन कौन से? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, ये हमारे वेदांग हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किस शासक ने गंगा और सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? इसका राइट आंसर हो जाएगा उदयन ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में बायोस्फीयर रिजर्व की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 18। कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं? 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए टाइगर रिजर्व कितने हैं तो टाइगर रिजर्व संख्या वर्तमान में 54 है। और रामसर साइट पूछा जाए वर्तमान कितने रामसर साइट हैं तो रामसर साइट 75 हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए वर्ल्ड हेरिटेज कितने हैं तो 40 वर्ल्ड हेरिटेज। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रथम कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। उस समय सचिव कौन था? प्रथम पहले सचिव कौन थे? ए ओ ह्यूम इसके सचिव थे। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात में। यह राष्ट्रीय उद्यान एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? एशियाई शेरों के लिए यह प्रसिद्ध है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, यह अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, कार्बोल कार्बोलिन कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा टेबल टेनिस। किससे किससे संबंधित है? टेबल टेनिस से संबंधित है। ध्यान रखिए, अभी SSC MTS में यह सवाल पूछा गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, अकबर के बाद कौन सा मुगल बादशाह बना था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर बाद कौन बना था? जहांगीर बना था। कौन? जहांगीर बना था अकबर के बाद। अगला प्रश्न है, जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा शरावती नदी पर। कहा यह कहां पे है? यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। कहां पे? कर्नाटक राज्य में यह स्थित है। अगला प्रश्न है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्यपाल में। किसमें निहित होती है? राज्य की कार्यपालिका तो राज्यपाल में निहित होती है। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भाग तीन में। भाग तीन में मौलिक अधिकार का वर्णन है। किस आर्टिकल से? आर्टिकल आर्टिकल 32 से, ओ, आर्टिकल 12 से 35 तक। किससे? आर्टिकल 12 से 35 तक है इसका उल्लेख है। ठीक है, अगर पूछा जाए मूल अधिकारों की संख्या कितनी थी मूल संविधान में, तो सात थी, और वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में छह हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ने ही राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा कुमार गुप्त के द्वारा। कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किस किसे मिला? इसका राइट आंसर हो जाएगा देविका रानी को। देविका रानी को कब मिला था? यह 1969 में यह इनको मिला था। अगला प्रश्न है, रेड इंडियंस निम्नलिखित में से किस देश के मूल निवासी हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के जो मूल निवासी हैं उन्हें रेड इंडियंस कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी निधि भारतीय राष्ट्रपति के नियंत्रण में होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत की आकस्मिक निधि। ये किस आर्टिकल में है? आर्टिकल आर्टिकल 267 में इसका उल्लेख है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निजता का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निहित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21 के तहत। किसके तहत? आर्टिकल 21 के तहत निजता का अधिकार शामिल है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिपकिला दर्रा। कौन सा? सिपकिला दर्रा। ये कहाँ पे है? ये हिमाचल प्रदेश में। और ध्यान रखिए माना, नीति, लिपुलेख ये सारे उत्तराखंड में स्थित हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, कवक के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा माइकोलॉजी। क्या कहा जाता है? माइकोलॉजी कवक के अध्ययन को कहा जाता है। और एंटोमोलॉजी क्या किसे कहा जाता है? कीटों के अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। और फाइकोलॉजी किसे कहा जाता है? शैवाल के अध्ययन को। किसे? शैवाल के अध्ययन को। और ऑर्थिनोलॉजी किसे कहा जाता है? पक्षियों के अध्ययन को ऑर्थिनोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सर्वदाता है? अर्थात जो ब्लड ग्रुप है इसमें कौन सा सर्वदाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ओ। ठीक है, और ब्लड, ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंडस्टीनर ने। किसने? लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, लौटते हुए मानसून से सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट पर। ये कहाँ स्थित है? यह तमिलनाडु का तट है। ठीक है, अगर पूछा जाए लौटते हुए मानसून से कहाँ सर्वाधिक वर्षा हो जाती है तो तमिलनाडु। ठीक है, अगर और इसे जो है शीतकालीन वर्षा भी कहते हैं। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा किसे सौंपता है? राष्ट्रपति को सौंपता है। किसे? राष्ट्रपति को सौंपता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, आरबीआई द्वारा मौद्रिक नीति वर्ष भर में कितनी बार जारी की जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा छह बार। हर दो महीने में जारी की जाती है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, हर दो महीने में यह जारी की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मकर रेखा से दो बार गुजरती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लिम्पोपो नदी। यह कहाँ पे है? यह अफ्रीका महाद्वीप की नदी है। ठीक है, अगला प्रश्न, किस नदी, किस मृदा में जल धारण की क्षमता सर्वाधिक होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा काली मृदा में जल धारण की क्षमता सर्वाधिक हो जाती है। काली मृदा किसके लिए फेमस है? यह कपास के लिए अधिक उपजाऊ है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न घटनाओं में सर्वप्रथम कौन सी घटना घटित हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सी सबसे पहले घटित हुई है, देख लेते हैं इसके कब कब हुआ था। तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। कब? सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था। और पानीपत का तीस, तीसरा युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में। और हैदराबाद की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ अट्ठानवे में। तो देखिए इसमें सबसे पहले कौन सा हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन, अर्थात प्लासी का युद्ध सबसे पहले घटित हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, कौन सी जल संधि भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जिब्राल्टर संधि। कौन सी? जिब्राल्टर संधि। इसे भूमध्य सागर की कुंजी भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, सोलह महाजनपदों का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अंगुत्तर निकाय में। किस ग्रंथ में? अंगुत्तर निकाय में यह मिलता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, असत्य कथन पहचानिए। इसमें देखिए, इसमें एक साइड गवर्नर जनरल का नाम दिया है और एक साइड जो है घटना दिया। तो देखते हैं बंगाल का बंगाल का जब विभाजन हुआ उस समय कौन था? कर्जन, ये सही है। सहायक संधि वेलेजली, ये भी सही है। असहयोग आंदोलन मिंटो नहीं, ये जो हो जाएगा चेम्सफोर्ड। कौन? चेम्सफोर्ड उस समय गवर्नर था, ठीक है। और भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? मेटकॉफ को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, असुमेलित को पहचानिए। इसमें देखते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? तंजानिया रबात। तंजानिया, इसमें राजधानी एक साइड राजधानी दी है, अर्थात केन्या की राजधानी क्या है? नैरोबी। स्वीडन का स्टॉकहोम, डेनमार्क का कोपेनहेगन और तंजानिया का राबात नहीं होगा, तंजानिया का होगा डोडोमा। कौन से? डोडोमा इसकी राजधानी है। और राबात जो है कहाँ की राजधानी है? मोरक्को की राजधानी है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा असत्य है? निम्न में से कौन सा असत्य है? ब्लैक पैगोडा, पैगोडा उड़ीसा में है, ये सही है। कैलाश मंदिर कहाँ पे है? महाराष्ट्र में भी सही है। सबरीमाला मंदिर कहाँ है? यह गलत है। कहाँ पे है सबरीमाला मंदिर? यह केरल में स्थित है, ठीक है। और विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है? कर्नाटक में, ये भी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस मंदिर का निर्माण पंचायत शैली में हुआ है? पंचायतन शैली में कौन से मंदिर का निर्माण हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा खजुराहो मंदिर का, ठीक है। अगला प्रश्न है, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 की अध्यक्षता किसने की? अर्थात जो कांग्रेस का 1916 में अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा अंबिका चरण मजूमदार ने इसकी अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न है, ब्लू बेबी सिंड्रोम किसकी अधिकता से होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। अगला प्रश्न है, सागा दावा बौद्ध त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्किम में सागा दावा नामक त्योहार मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में तट मंदिर कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा महाबलीपुरम में, ठीक है। अगला प्रश्न है, कार्य का मात्रक क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जूल। जूल जो है कार्य का मात्रक है। अगला प्रश्न है, पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है। अगला प्रश्न है, किसके कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रकीर्णन के कारण जो है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में कोशिका की खोज किसके द्वारा की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। अगला प्रश्न है, अमेजन वर्षावन को किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी का फेफड़ा। पृथ्वी का फेफड़ा जो है अमेजन वर्षावन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, विदेशिया किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार का। कहाँ का है? बिहार का जो है नृत्य विदेशिया है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, चूलिया जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में। राजस्थान में चूलिया जलप्रपात स्थित है। किस नदी पे? यह चंबल नदी पे स्थित है। किस नदी पे? चंबल नदी पे यह स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में संकटग्रस्त एस्चुरियन मगरमच्छों के संरक्षण के लिए कौन सा अभ्यारण्य सबसे प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भीतरकनिका वन्य जीव अभ्यारण्य। यह कहाँ पे है? यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। कहाँ पे? उड़ीसा राज्य में यह स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सर्प नौका दौड़ का एक भारतीय खेल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वल्लम कली। वल्लम कली जो है सर्प नौका दौड़ है। यह किस राज्य में मनाया खेला जाता है? यह केरल राज्य का प्रमुख खेल है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम उच्च न्यायालय कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कोलकाता। इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ बासठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.